Hello guys, most welcome back to our YouTube channel Gyan with Sachin. तो दोस्तों, आज के इस कंप्लीट वीडियो में हम polytechnic 1st semester 2024 communication skill first की महा मैराथन क्लास अटेंड करने वाले हैं। हमने पहले महा मैराथन जीरो वन को कवर किया, जिसमें हमने बहुत सारी चीज़ें आप सभी को डिटेल कंटेंट वगैरह आप सभी को अच्छी तरीके से समझाया था और हमने 12 नंबर के बेसिक ऑफ कम्युनिकेशन को कवर करने के लिए पार्ट 1 बना दिया था और आप सभी से फीडबैक मांगा था। आप सभी ने अच्छा रिस्पॉन्स किया और आप सभी ने अंत तक वीडियो को भी देखा है। तो आप सभी को हम पार्ट 2 कवर कराएंगे और इस पार्ट 2 में पूरे बेसिक ऑफ कम्युनिकेशन जो कि 12 नंबर का होता है, ठीक है, वो कवर हो जाएगा और आप इतना ही पढ़ लेंगे तो आपका पूरा काम हो जाएगा और इससे क्वेश्चन एक भी बाहर नहीं आएगा, ये आप सभी से प्रॉमिस रहेगा। तो पार्ट 1 नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, पहले इसको देख लो फिर उसको देख लेना और आपका दोनों काम हो जाएगा। तो कम से कम 12 नंबर तो आप पूरी तरीके से कवर कर लो। और आपका Notice Writing जो कि 6 नंबर का आता है उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, उसे कर, कवर कर लेना। तो 18 नंबर इस तरीके से कवर हो जाएगा और आप सभी के 8 नंबर पैराग्राफ से कवर हो जाएंगे। कितना हो गया, 12 8 20 6 26, बटे, बचे आपके कितने नंबर, 24 नंबर। 24 नंबर एक बार लाइव लूँगा जो कि 2 घंटे का होगा और 2 घंटे में आपकी पूरी कम्युनिकेशन ख़त्म, यानी लगभग 5 घंटे में पूरी कम्युनिकेशन 50 आउट ऑफ 50 कवर हो जाएगा। और आप सभी को बता दूं कि मैंने भी ऐसे ही कुछ प्रिपरेशन किया था और आप सबके आशीर्वाद से 46 नंबर आए थे आउट ऑफ 50, ठीक है। तो आप सभी के भी 46 40 नंबर आएंगे, बिल्कुल जिस तरीके से मैं आप सभी को बताता चल रहा हूं। बस आप आराम से उस चीज़ को फॉलो करते चलिए, कोई दिक्कत नहीं आएगी। Polytechnic 1st semester के अगर आपने नोट्स नहीं लिए हैं तो आराम से नोट्स ले लीजिए। बैक आएगा 500 रुपये आप सभी रीचेक का दोगे, 200 रुपये आप सभी बैक का दोगे। इससे अच्छा है कि आप सभी आराम से 49 रुपीज़ में अपने सभी सब्जेक्टों को लेकर के अपनी धाकड़ अंदाज में हिंदी में अपनी तैयारी को कंप्लीट कर लीजिए। तो इस नंबर पे कॉल या मैसेज कर लीजिए, आपको सारी चीज़ें बता दी जाएगी और पीडीएफ आपको दे दिया जाएगा। फिलहाल चलिए मूव करते हैं अपने टॉपिक बेसिक ऑफ कम्युनिकेशन पे, जहां से हमने छोड़ा था, यानी मैंने वर्बल कम्युनिकेशन पे छोड़ा था। उसके पहले अगर आप सभी टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किए हैं तो ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की पीडीएफ वगैरह, bteup के ऑथेंटिक अपडेट सब कुछ देता रहता हूं। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक होगा या आप सिंपली gyan With Sachin सर्च कर लेना, आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, क्योंकि लिंक से कभी-कभी सर्वर काम नहीं करता है। फिलहाल मूव करते हैं बेसिक ऑफ कम्युनिकेशन के सभी टॉपिक के ऊपर। तो चलिए हम लोग वर्बल कम्युनिकेशन की तरफ चलते हैं। वर्बल कम्युनिकेशन क्या कहता है उसको समझेंगे। सिंपल सी डिफिनीशन मैंने लिख रखी है 4 से 5 लाइनों की। आप कुछ इस तरीके के लिख करके आएंगे तो आपका पूरी तरीके से काम हो जाएगा। फिर से शुरुआत करने से पहले, क्योंकि बहुत सारे बच्चे पार्ट 2 ही देख रहे होंगे, पार्ट 1 ज़रूर देख लेना, क्योंकि मैं उन्हें, मैंने उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी बताई हैं जो इसमें नहीं बता रहा हूँ।
एक चीज़ मैं बता दूं कि जैसे आपको वर्बल कम्युनिकेशन पूछ रहा है तो उसके साथ आपका एडवांटेज या डिसएडवांटेज पूछा जाता है, सिर्फ वर्बल कम्युनिकेशन नहीं पूछा जाता है। तो आपको वर्बल कम्युनिकेशन अगर तैयार करना है तो तैयार कीजिए, उसके साथ एडवांटेज और डिसएडवांटेज भी तैयार कीजिए, जो कि मैंने बहुत ही आसान तरीके से लिख रखा है, अभी आप सभी को समझाने वाला हूँ। तो वर्बल जो कम्युनिकेशन है refers to the form of communication in which message is transmitted verbally, यानी इसके कहने का मतलब ये है कि जो कम्युनिकेशन हो रहा है वो पूरी तरीके से वर्बली हो रहा है, ठीक है। यानी मैं आप सभी को जो भी कह रहा हूँ वो वर्बली कह रहा हूँ, ठीक है। तो वर्बल कम्युनिकेशन जो है वो कम्युनिकेशन का एक फॉर्म है जिसमें मैसेज को जो हम ट्रांसमिट करते हैं, यानी एक दूसरे को भेजते हैं, तो वो वर्बली भेजते हैं, ठीक है। अब वो किस तरीके से भेज सकते हैं उसको समझिए। जो message is conveyed either by words, यानी ये अपने शब्दों के माध्यम से भी भेजा जा सकता है, spoken or piece of writing, ठीक है, यानी आप बोल करके भी शब्दों के माध्यम से या लिख करके भी आप सभी इस चीज़ को क्या कर सकते हैं, ट्रांसमिट कर सकते हैं, यानी आप सेंडर टू रिसीवर भेज सकते हैं, तभी तो कम्युनिकेशन कंप्लीट होगा। It also includes sign language as well as all coded information that refers to a particular language system, यानी इसमें विभिन्न प्रकार के साइंस होते हैं, यानी आप बहुत तरीके के इशारा करो या आप कुछ ऐसे अपने सिंबल को बनाओ जिससे वो सामने वाला समझ जाए, आप हाथ हिला करके बता दो कि हाँ भाई रोकने का इशारा कर रहे हैं, तो ये आपका कुछ इस तरीके से तरीके से वर्बल कम्युनिकेशन को हम डिफाइन करते हैं। तो मुझे लगता है कि वर्बल कम्युनिकेशन आपको समझ में आ गया है कि यहाँ पर वर्बली कम्युनिकेट किया जाता है सेंडर टू रिसीवर, और ये स्पोकन भी हो सकता है, वर्ड्स के भी द्वारा हो सकता है, और कुछ लिख करके भी आपको बताया जा सकता है, और इसमें डिफरेंट साइन भी होते हैं जिससे इन्फॉर्मेशन को कोड किया जाता है जिस रिसीवर तक पहुंचाया जा रहा है, ठीक है। और अपने पर्टिकुलर लैंग्वेज सिस्टम में, जैसे अपने अलग-अलग गांव की लैंग्वेज है, ठीक है, कहीं बाहर की लैंग्वेज है, तो इस तरीके से वर्बल कम्युनिकेशन को कंप्लीट किया जाता है। अगर हम एडवांटेज की बात करें तो क्विक एंड फ्लेक्सिबल कम्युनिकेशन है, ठीक है। फिर ये टाइम सेविंग भी है, इमीडिएट फीडबैक है, कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग भी है। तो ये आपके एडवांटेज है। मुझे लगता है कि बहुत प्यार से मैंने एडवांटेजेस लिखे हैं और आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब डिसएडवांटेजेस क्या हैं? डिस्टॉर्शन इन पासिंग मैसेज, ठीक है, जो मैसेज हम पास कर रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं बाधाएं आ सकती हैं। जब वर्बली कहीं से दरवाजे खट से आवाज़ आए, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कुछ चीज़, तो अभी रात के टाइम में बता रहा हूँ, ठीक है, जिससे मुझे किसी प्रकार की हिंड्रेंस नहीं है। लेकिन दिनों में क्या होता है कि लोग बोलते रहते हैं, अगल बगल से आवाज़ आती है, ठीक है। लैक ऑफ डॉक्यूमेंटेशन, अब कोई चीज़ मैं बोल रहा हूँ, अगर वर्बली बोल रहा हूँ तो वो चीज़ मैं लिख नहीं रहा हूँ ना, तो वो डॉक्यूमेंट नहीं तैयार हो पाता है। और जो चीज़ बोल रहे हो वो बाद में अगर आपका कुछ रिकॉर्ड वगैरह नहीं हुआ तो परमानेंट रिकॉर्ड नहीं बन सकता हूँ ना।
और इसमें क्या हो सकता है कि मैंने कुछ बोलने की कोशिश करी और आपको कुछ और समझ में आ गया, तो वहाँ पर मिसअंडरस्टैंडिंग भी हो जाती है। तो ये आपकी पूरी तरीके से वर्बल कम्युनिकेशन है, मुझे लगता है कि बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया आप सभी को। चलिए अगला हमारा है non verbal communication. Non verbal communication को भी लगे हाथ समझ लेते हैं। वर्बल कम्युनिकेशन में क्या हुआ कि आप स्पोकन वर्ड्स या अपने पर्टिकुलर साइन के द्वारा वर्बली आप इंफॉर्मेशन को पहुंचा रहे थे किसी रिसीवर को अपने सेंडर के द्वारा, ठीक है। नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में क्या है, it is the process of sending and receiving message without words. यानी जो हम मैसेज किसी को देना चाहते हैं वर्ड्स का यूज़ नहीं करेंगे, आइदर स्पोकन आर रिटन, और हम ना बोल करके भी करेंगे या हम लिख करके भी नहीं करेंगे, ठीक है। क्लियर हो गई बात। तो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में वर्ड्स का भी यूज नहीं करेंगे, स्पोकन भी नहीं चलेगा और रिटन भी नहीं चलेगा, जो हम मैसेज को भेजना चाहते हैं रिसीवर तक, ठीक है। अब क्या होगा, the transmission of message take place through a non verbal platform. यानी जो मैसेज हम पहुंचाएंगे किसी प्लेस तक जहां पर पहुंचाना चाह रहे हैं, ठीक है, वो एक नॉन वर्बल प्लेटफॉर्म से जाएगा। अब कौन कौन से वो प्लेटफॉर्म होगा, आई कांटेक्ट, ठीक है। यानी मैं आपसे कुछ कहना चाह रहा हूँ, सामने वाली लड़की से कुछ कहना चाह रहा हूँ, है ना, तो आई से ही अपने कांटेक्ट से ही उसको बता दिया कि हाँ पापा आ रहे हैं, ठीक है, साइड हो जाओ, तो ये आई कांटेक्ट हो गया। फेशियल एक्सप्रेशन, ठीक है, कुछ आप किसी को बताने की कोशिश कर रहे हो और आपको उससे मतलब ऐसे अपने फेशियल एक्सप्रेशन दे दिया कि वो इस चीज़ को आप नहीं बताएगा, है ना। और फिर जैसे सपोज करो आप कॉलेज के दूसरे छोर पर हो और आपका साथी दूसरे छोर पर है, तो अब वहाँ तक आवाज़ नहीं जा रही है, तो आप खड़े होकर के वेट कर रहे हो, जैसे तुम्हारी तरफ देखेगा आप हाथ हिला दिए, है ना, हाथ हिला दिए तो पता चल गया कि हाँ आपको बुला रहा है, तो ये एक इशारा हो गया, ठीक है, ठीक है, क्लियर हो गई बात। मुझे लगता है कि आपको नॉन वर्बल कम्युनिकेशन अच्छी तरीके से समझ में आ गया। तो यहाँ पर क्या होता है कि आई कांटेक्ट है, फेशियल है, एक्सप्रेशन है, जेस्चर पोस्चर के फॉर्म में आपको कम्युनिकेट करने का मौका मिलेगा। तो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन आपको समझ में आ गया, अगर आ गया है तो ज़रूर कमेंट करके बताना, ठीक है। अब हम एलिमेंट्स की बात कर लें इसमें, तो आप देख लीजिएगा फेशियल एक्सप्रेशन है, ठीक है, आपकी बॉडी लैंग्वेज, यानी आप कुछ बोल नहीं रहे हो लेकिन आपका जो बॉडी का एक एक्सप्रेशन है वो बता रहा है कि कम्युनिकेट हो रहा है इस समय, ठीक है, कि आपको इस वर्कशॉप की तरफ चलना है, तो बॉडी के लैंग्वेज बता दिया कि हाँ आप चलना है इधर की तरफ, ठीक है। आई कॉन्टैक्ट मैंने आपको समझा ही दिया विथ एग्जाम्पल, शायद एग्जाम्पल कुछ लोगों को बुरा भी लगा होगा, है ना, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, इंजॉय करिए। और इसके एडवांटेजेस देखते हैं क्या क्या है, ठीक है। Helps to communicate in silent zone, ठीक है। अब जहाँ पर कुछ नहीं बोलने का मौका है, बड़े सेमिनार चल रहे हैं जहाँ पर आप चूस भी कर दो तो सामने वाले को पता चल जाएगा, तो ये वहाँ पर बहुत ज़्यादा मददगार साबित होता है, ठीक है।
फिर helps to communicate with distance people, मैंने बताया कि एक छोर पे आपका साथी है और एक छोर पे आप हो, तो वहाँ पर ये मदद करता है। टाइम सेविंग भी है, आप चल करके उस साथी से जाओगे मिलने, ठीक है, बताने कि हाँ आप घर चलना है या कॉलेज जाना है, उससे पहले आपने हाथ हिला करके समझा दिया तो मतलब काम थोड़ा सा आपका बच गया, ठीक है। और आप बहुत दूर हो और एक बार हाथ हिलाया आपने और मिल गया वो, वो आपसे आ, आपके आई कांटेक्ट में आ गया, तो क्या हुआ, क्विक एक्सप्रेशन ऑफ मैसेज, यानी आपका जो भी मैसेज है वो तुरंत पहुंच जाता है उसके पास है, ठीक है। तो ये आपके एडवांटेजेस है, ठीक है। Helps to communicate to people who don't understand our language, ठीक है। तो अब आपका कोई विदेशी छोरा मिल गया, आपकी लैंग्वेज नहीं समझ में आ रही है, ठीक है, तो उसको थोड़ा थोड़ा इशारों में आप सारी चीज़ों को कम्युनिकेट कर पाओगे। तो ये आपका नॉन वर्बल कम्युनिकेशन हो गया, ठीक है। डिसएडवांटेज देखते हैं क्या क्या है। Absence of permanent record, permanent record तो नहीं रहेगा पहली बात। फिर जो आप इंफॉर्मेशन एक्चुअल में देना चाहते हो शायद उसमें डिस्टॉर्शन हो जाए, यानी वो चीज़ आप ना पहुँच समझा पाओ और वो वाला कुछ और समझ जाए, ठीक है। फिर लॉन्ग कन्वर्सेशन आप बिना बात किए हुए या बिना बोले नहीं पॉसिबल हो पाएगा, है ना। छोटा मोटा इशारा आप कर सकते हो, हमेशा के लिए ऐसा नहीं है कि बिना कुछ बोले आप कर सकते हो, ठीक है। तो लॉन्ग कन्वर्सेशन नहीं है। डिफ़िकल्ट टू अंडरस्टैंड, आप इशारा कर रहे हो किसी और के लिए, ठीक है, कहीं और जाने के लिए, लेकिन वो कुछ और समझ रहा है, ठीक है, तो ये डिफ़िकल्ट है अंडरस्टैंड करने के लिए, समझने के लिए। तो ये नॉन वर्बल कम्युनिकेशन है। और अब हम आते हैं ओरल कम्युनिकेशन पे, ठीक है। ओरल कम्युनिकेशन, ठीक है, ओरल कम्युनिकेशन मतलब कोई भी आपका मौखिक जो होता है, कोई इंटरव्यू चल रहा है तो ओरल ही चलेगा, ठीक है। तो ओरल कम्युनिकेशन क्या है उसको समझ लेते हैं। Oral communication is the most common function in the communication, ठीक है। कम्युनिकेशन में मोस्ट कॉमन फंक्शन है, ये आपके लिखने का एक तरीका है, ठीक है। कोई भी आप डेफिनेशन लिख रहे हो तो उसका लिखने का एक तरीका होता है जिससे कोई भी एग्जामिनर पढ़ेगा तो कोई दिक्कत ना आए आपको, ठीक है। उसमें क्या है कि ओरल कम्युनिकेशन जो होता है describes a type of communication through mouth and spoken word, यानी अपने मुंह के द्वारा या कुछ बोले गए वर्ड के द्वारा आप कम्युनिकेट करोगे, ठीक है, ओरल कम्युनिकेशन में, ठीक है, जिसके पास आप मैसेज पहुंचाना चाहते हो। It can be directly a face to face interaction, जो यह कम्युनिकेशन है ये डायरेक्टली फेस टू फेस भी हो सकता है या किसी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के माध्यम से हो सकता है। जैसे आप किसी इंटरव्यू को ले रहे हो तो फेस टू फेस भी इंटरव्यू ले सकते हो, या आप किसी भी कंप्यूटर लैपटॉप के सामने बैठ करके सामने वाले से कम्युनिकेट कर रहे हो, इंटरव्यू ले रहे हो, ठीक है। तो ये आपका ओरल कम्युनिकेशन है। मुझे लगता है बहुत अच्छी तरीके से आपको समझ में आ गया होगा। एडवांटेजेस देखते हैं क्या है इसमें। क्या होती है, बेटर अंडरस्टैंडिंग, जो चीज़ें हैं आप तुरंत वहीं पूछ लोगे। ये फ्लेक्सिबल भी है कि आप जो भी चीज़ें हैं अपना अच्छी तरीके से पूछ सकते हो, जो है अगर नहीं समझ में आ रहा तो अगेन उस पर रिपीट कर सकते हो, ठीक है। ये टाइम सेविंग भी है, आराम से जो भी चीज़ें हैं अपना एक बार में ये आपने बता दिया, एक लाइन में ही बता दिया।
और भाई सामने ओरल कम्युनिकेशन हो रहा है तो फीडबैक तो तुरंत मिलना ही है, तो इमीडिएट फीडबैक। लेकिन हर एक चीज़ का डिसएडवांटेज होता है। अब इसमें क्या होगा कि अनसुटेबल फॉर लेंदी मैसेजेस। अब बहुत ज़्यादा लेंदी मैसेज है, कोई डेरिवेशन करना है तो ओरल थोड़ी कर पाओगे उसे, है ना, उसके लिए तो कॉपी पेन जरूरत पड़ेगी, है नहीं पड़ेगी। हाई प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्करेज, अगर इंटरव्यू दे जा देने जा रहे हो, आपको बहुत अच्छा आ रहा है, पहली बार आपका इंटरव्यू है, तो उसमें बहुत चांसेज है कि आपका आया हुआ भी चीज़ भूल जाए। शायद आपके साथ वाइवा में होता होगा, जो आपके वाइवा लेते हैं आपके फ़र्स्ट सेमेस्टर में शायद आप सभी के साथ थोड़ा बहुत हो जाए, ठीक है। हम लोगों की तो आदत पड़ गई है कि पता है कि कुछ होना नहीं है, ठीक है, जो भी प्रैक्टिकल एग्जाम होता है उसमें नंबर तो अपने मन से ही मिलने हैं, तो बहुत ज़्यादा परेशान होकर के आप लोग भी बहुत ज़्यादा परेशान मत होइएगा, ठीक है। मैं अपनी तरफ से सजेशन भी दे रहा हूँ क्लासेज के साथ साथ कि बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल एग्जाम को लेकर के भी पैनिक नहीं होना है, ठीक है। और नो परमानेंट रिकॉर्ड, ठीक है, नंबर अपने आप मिल जाते हैं, एक नंबर कम एक नंबर ज़्यादा, ज़्यादा हाई मारी करोगे उससे अच्छा है कि अपनी एग्जाम जो है थ्योरी को मस्त बना लो एकदम बढ़िया, यहाँ से नंबर भी अच्छे आएंगे आपके, टॉप भी करोगे और वहाँ एक नंबर से कुछ होगा नहीं, ठीक है। और फिर क्या है, नो परमानेंट रिकॉर्ड, यानी कोई परमानेंट रिकॉर्ड तो होगा नहीं, ओरल है, ठीक है। और कांस्टेंट बाय फिजिकल बैरियर्स, ठीक है, तो आपके फिजिकल बैरियर्स को भी ये बाधा पहुंचा सकती है, ठीक है। तो ये है आपका क्या है, ओरल कम्युनिकेशन कंप्लीट हो गया। चलिए अब हम रिटन कम्युनिकेशन की तरफ चलते हैं। तो रिटन कम्युनिकेशन जो है क्या है, जैसे ओरल में आप मुंह से या स्पोकन वर्ड से बात कर रहे थे, ओरल में क्या करेंगे और रिटन में क्या करेंगे, कोई भी चीज़ लिख करके पहुंचाएंगे। अब देखिए रिटन में क्या है, written communication refers to the process in which message are conveyed through written signs and symbol, यानी आप लिख करके विभिन्न प्रकार के साइन और सिंबल के साथ मैसेज को पहुंचा रहे हो। It is the most common form of communication. देखिए मैंने ओरल में भी इस चीज़ को ऐड किया, यहाँ पर भी ऐड कर रहा हूँ, तो ये आप एक लाइन भी बढ़ा रहे हो और आपका काम भी अच्छा हो रहा है, ठीक है। यूज्ड इन बिजनेस, ये आपके बिजनेस या आपके कॉलेज में, ठीक है, तो यहाँ पर जो चलता है वो रिटन कम्युनिकेशन ही फॉलो किया जाता है। The organisation the organisation maintain their document writing for future, यानी अपने फ्यूचर के लिए बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स वो तैयार करके रिकॉर्ड रखते हैं, तो उसके लिए रिटन कम्युनिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसमें रिपोर्ट है, job proposal, fax, mail, news articles, letter are parts of written communication. तो ये जो भी हैं ये आपके रिटन कम्युनिकेशन के पार्ट्स हैं। फिलहाल हम एडवांटेजेस की तरफ चलते हैं, कौन-कौन से एडवांटेजेस हो सकते हैं, ठीक है। तो इसमें आपका परमानेंट जो रिकॉर्ड है वो रहेगा, ठीक है। मोस्ट रिलायबल, बहुत सारी चीज़ों को तोड़ मोड़ करके आप उसमें लिख दोगे तो आप समझ जाओगे, ठीक है। सुटेबल फॉर लॉन्ग मैसेज, कितना भी लिखवा लो भैया, पूरी कम्युनिकेशन कर दो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं आनी है।
और लेंदी मैसेजेस भी हैं तो उनको भी आप एकदम अच्छी तरीके से कर सकते हो। और जो भी चीज़ें कहना है आप आराम से उसको क्लियर करके, क्लैरिफाई करके कह सकते हो, ठीक है। तो ये इसका एडवांटेजेस है। हर एक चीज़ का डिसएडवांटेज है। क्या है डिसएडवांटेज? टाइम कंज्यूमिंग कम्युनिकेशन। भाई लिखने में तो टाइम जाएगा, लिख करके किसी को पास पहुंचाने में टाइम तो जाएगा ही, ठीक है। लॉट्स ऑफ पेपर वर्क, भाई लिखोगे तो पेपर तो खर्चा ही होगा, कॉस्टली पेपर वर्क जाएगा, कंप्यूटर में टाइप, जो टाइपर होगा, टाइपराइटर होगा, वो भी पैसा लेगा, तो कॉस्टली तो है ही, ठीक है। It takes time to give feedback, लिख करके भेजोगे तो फिर वो, अब तो भाई ओरल तो करेगा नहीं, फैक्स फिर से वो मेल करेगा, वो भी लिख करके भेजेगा, ठीक है। तो आप सभी को टाइम लग जाएगा फीडबैक मिलने में, ठीक है। और not useful for illiterate people, यानी हम जैसे लोग, अनपढ़ जो लोग हैं उनके लिए तो ये बिल्कुल यूजफुल है ही नहीं, वो लिख ही नहीं पाएंगे, है ना। तो कुछ इस तरीके का कौन सा कम्युनिकेशन आपका कंप्लीट हो गया, आपका कंप्लीट हो गया यहाँ पर रिटन कम्युनिकेशन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इतना आपने कंप्लीट कर लिया, अब बैरियर्स इन कम्युनिकेशन पे आ जाओ आप सभी, ठीक है। बैरियर्स इन कम्युनिकेशन क्या है? Communication barrier means barriers various disturbance, मतलब कम्युनिकेशन में जो बैरियर है उसका मतलब ये है कि विभिन्न प्रकार के डिस्टर्बेंस जो है कम्युनिकेशन प्रोसेस में होना, इसे हम बैरियर्स कहते हैं, ठीक है। Which hamper the smooth flow of communication, यानी जो हमारा स्मूथली हर एक काम हो रहा था कम्युनिकेशन में, अभी मैं स्मूथली पढ़ा रहा हूँ और पीछे से मेरा कोई दरवाज़ा अभी ठोक दे रात में, है ना, तो स्मूथली मैं सारी चीज़ों को बता रहा हूँ और अचानक से उसमें कुछ बाधा सी आ गई, डिस्टर्बेंस आ गया, तो ये बैरियर्स हैं इन कम्युनिकेशन, ठीक है। These barriers destroy the message and may result wasting both time and money, ठीक है। अब जो ये बैरियर्स होता है, ठीक है, ये मैसेज को तो डिस्ट्रॉय करेगा ही करेगा, उसके रिजल्ट को भी डिस्ट्रॉय करेगा और फिर टाइम हमारा भी जाएगा, ठीक है, और हमारी मेहनत भी जाएगी और हमारा पैसा भी जाएगा। तो ये है barriers in communication. By misunderstanding and confusion the communicator need to be aware of the barriers, मतलब बहुत सारे कम्युनिकेटर जो हैं वो अपने बैरियर से अवेयर होने चाहिए। अब मुझे पता है कि दिन में मुझे दिक्कत होती है वीडियोस को शूट करने में, तो अवेयर होकर के रात में ही चीज़ों को कर रहा हूँ, ठीक है। तो जिससे उसे क्या कर सकते हैं, now how to overcome them, कैसे उसको कम कर सकते हैं। जैसे मुझे पता है कि कैसे मैं उसे कम कर सकता हूँ, तो फिलहाल के लिए वो जो भी कम्युनिकेटर है वो इस सब बारे में जान करके, इस चीज़ से अवेयर होकर के कम्युनिकेशन सिस्टम को अच्छी तरीके से कवर कर सकता है, यानी उसमें जो भी बैरियर्स है उसको कम कर सकता है, ठीक है। Communication barriers may be categorized at physical barriers, language barriers, ठीक है। दो तरीके के बैरियर हैं। फिजिकल बैरियर में क्या हो गया कि मेरा फ़ोन बज गया, मेरा दरवाज़ा कोई खटखटा रहा है, ठीक है, या मैं मेरे हाथ से मेरा लैपटॉप जिस पर मैं अभी बना रहा हूँ टैब टैब ही गिर जाए, और लैंग्वेज बैरियर समझ रहे हो, मैं बोलते बोलते कहीं ना कहीं लड़खड़ा जाऊँ, ठीक है, तो ये है हमारा लैंग्वेज बैरियर, या बोलते बोलते मुझे डकार सी जाने लगे है ना, तो लैंग्वेज बैरियर्स हो जाएगा। तो मुझे लगता है बैरियर्स का मतलब समझ गए हो कि जब अपना स्मूथ फ्लो कम्युनिकेशन हो रहा है तो उसमें डिस्टर्बेंस ही हमारा क्या है, बैरियर्स है। और ये जो है मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से होगा, और ये क्या करेगा, मैसेज को भी ख़राब करेगा, उसके रिजल्ट को भी ख़राब करेगा, पैसा भी ख़राब करेगा और टाइम भी ख़राब करेगा, ठीक है। तो इसमें आप सभी अगर अवेयर होते हैं तो कहीं ना कहीं बैरियर्स को कम कर सकते हैं, ठीक है। और ये दो तरीके का है, फिजिकल और लैंग्वेज। तो मुझे लगता है बैरियर्स इन कम्युनिकेशन आप सभी को समझ में आ गया नहीं आ गया, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिलहाल how to overcome communication barriers ये ज़रूर पूछा जाता है, तो इसे देख लेते हैं। रिड्यूसिंग द नॉइज़ लेवल, अब नॉइज़ लेवल को रिड्यूस कर लो, रात में वीडियो बना लो, या रॉड की माइक ले लो पच्चीस हज़ार की, अट्ठाईस हज़ार की, नॉइज़ कैंसलेशन आ जाए, है ना। बहुत सारे जो बड़े बड़े इंस्टीट्यूट होते हैं भाई शहर में ही होते हैं, लेकिन उनके पास नॉइज़ कैंसलेशन माइक होती है, ठीक है, तो बाहर की आवाज़ें उनमें कैप्चर नहीं होती है और स्मूथ कम्युनिकेशन होता रहता है, ठीक है। Favourable environment at the work place, ठीक है, तो जहाँ पर भी काम कर रहे हो वो आपके फेवर में हो, होना चाहिए इन्वायरमेंट जो है। अभी फ़िलहाल की जहाँ पर मैं काम कर रहा हूँ हमारे फेवर में है इन्वायरमेंट, ठीक है। प्रॉपर वर्क स्पेस डिजाइन, ठीक है, जो भी वर्क स्पेस हम यूज कर रहे हैं वो ढंग का होना चाहिए, उसका ऐसा डिज़ाइन हम करते हैं, ठीक है। और जो भी टर्मिनोलॉजी हम यूज करेंगे वो सिंपल टर्मिनोलॉजी यूज करेंगे। और फिर अटेंटिव लिसनिंग, अगर आपको बैरियर को कम करना है तो जो हमारी लिसनिंग होनी चाहिए वो अटेंटिव होनी चाहिए, ठीक है। फीडबैक फ्रॉम द रिसीवर, ठीक है, टाइम टाइम पर फीडबैक लेते रहना चाहिए। जैसे मैं पूछता रहता हूँ कि आवाज़ मेरी क्लियर आ रही है नहीं आ रही है, ठीक है। तो ये है अटेंटिव लिसनिंग में क्या होगा मेरे प्यारे साथियों कि जो चीज़ आप बोला जा रहा है उसको सुनो, अगल बगल की चीज़ों को नहीं सुनोगे तो आपका जो बैरियर्स है वो कम हो जाएगा, ठीक है। क्लैरिफाई आइडियाज़ बिफोर कम्युनिकेशन, मतलब जो हम कहना चाह रहे हैं, ठीक है, कम्युनिकेशन के पहले उन चीज़ों को ओवरव्यू दे दें, उनके आइडियाज़ को मैं बता दूं, तो इससे क्या होगा कि कम्युनिकेशन सिस्टम और अच्छी तरीके से स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। Understand the background of receiver, ठीक है, तो जो भी रिसीवर है उसके बैकग्राउंड को आप समझो, ठीक है, इससे भी बैरियर्स कम हो सकते हैं। Communicate according to need of the receiver, जो आपका रिसीवर है उसके हिसाब से ही कम्युनिकेट करो, ठीक है। अब उसको सेमेस्टर एग्जाम की मैराथन की ज़रूरत है, आप उसको कुछ और बता रहे हो, ठीक है, कि कैसे बीटेक करें, तो उसका दिमाग तो भटकेगा ही, ठीक है। गिव कंस्ट्रक्टिव फीडबैक, ठीक है, तो जो फीडबैक आप दो, ठीक है, एक कंस्ट्रक्टिव फीडबैक आप सभी को देना होगा, ठीक है। तो ये है आपके बैरियर्स इन कम्युनिकेशन, जो कि मैंने दस पॉइंट दिए हैं, आप आराम से इन्हें नोट कर लेना। पीडीएफ मैंने आप सभी को बता ही दिया है कि nine three six nine zero four one nine two zero पे कॉल कर लीजिएगा या आप मैसेज कर लीजिएगा, ठीक है। और आपको सभी सब्जेक्ट कम्युनिकेशन के साथ साथ सभी सब्जेक्ट के नोट्स की जो प्राइस है वो सिर्फ फोर्टी नाइन रुपीज़ है।
इसमें आपको सभी सब्जेक्ट के नोट्स मिल जाएंगे। ये हमारा टूल्स ऑफ कम्युनिकेशन जो होगा वो लास्ट टॉपिक होगा, यानी यही तक आप कवर कर लेते हो तो आपका पूरा बारह नंबर, बारह मार्क्स फिक्स हो जाएगा, इसमें कोई भी दाग नहीं रहेगा। मेरे कहने का यही मतलब है। अगर इससे बाहर कुछ आता है तो मुझे कमेंट करना या मुझे कॉल कर लेना, मेरा तो सब कुछ ठीक है, आप सभी के पास है। टूल्स ऑफ कम्युनिकेशन में क्या है कि दुनिया भर के टूल्स जो चल चुके हैं, आपके ईमेल्स हैं आपके, ठीक है, ईमेल्स के माध्यम से आप देखो, मैं बहुत सारी चीज़ें डिवाइसेस दिखा रहा हूँ, टेलीफोन है, स्मार्टफोन है, कंप्यूटर्स है, ईमेल है, ठीक है, मेल है, ठीक है। तो ये आपके क्या हैं, tools of communication, modern tools आप advancement in modern technology allowed people to communicate with each other, ठीक है। मतलब जो आपकी मॉडर्न टेक्नोलॉजी है वो लोगों के साथ कम्युनिकेट करने में बहुत ज़्यादा ही एडवांस हो गई है। Apart from simple keeping in touch, this paved the way for efficient, ठीक है, and immediate dissemination and necessary information and updates that covers various topics. मतलब इसका कहने का ये मतलब है कि ये सभी इफ़िशियंट जितने भी प्रोग्राम्स हैं, कोई भी इंफॉर्मेशन है, दूर भी हो आप सभी, ठीक है, तब भी उस चीज़ को कवर कर सकते हो। कोई अपडेट है तब भी आप उसे ले सकते हो। आप घर बैठे हो फिर भी कोई भी bteup की तरफ से अपडेट आ रही है तो आपको मिल रही है। जो भी टॉपिक्स हैं, bteup का टॉपिक है या कोई न्यूज़ चाहिए, क्रिकेट का है, तो सारी चीज़ों को आप इन कम्युनिकेशन टूल्स के माध्यम से आप ले रहे हो। और ये जो मॉडर्न कम्युनिकेशन डिवाइसेज हैं वो आपके अंदर एक नया रेवोल्यूशन ला दिया है इन्होंने, ठीक है, आपके अंदर एक क्रांति सी पैदा कर दी है। यूट्यूब नहीं होता तो बच्चों को इतना पढ़ने में कैसे मदद मिलती है। आज के पाँच साल पहले बच्चे खुद से ही मेहनत करते थे, लेकिन अब यूट्यूब के माध्यम से सारी चीज़ों को, अच्छी अच्छी चीज़ों को प्राप्त कर पा रहा है। हर एक चीज़ का एडवांटेज है और डिसएडवांटेज है, और यहीं से आपके पूरे बारह नंबर मैंने कवर करा दिए हैं, ठीक है। तो टेलीग्राम चैनल आप सभी ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है, और अपने नोट्स को इस नंबर पे कॉल करके या मैसेज करके प्राप्त कर लीजिएगा। तो ये थी कंप्लीट वीडियो मैराथन की, जो कि पार्ट टू है, और पार्ट वन आराम से पहले कवर करिए जाकर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक के माध्यम से। फिर आपके कमेंट्स को देखते हुए मैं आपके जो भी क्या नाम है मैराथन क्लास में ग्रामर पोर्शन को पूरी तरीके से कवर करा दूंगा। तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, tata, love you all, take care.